आईपेल दोहजार चौबीस का पंदरवा मैच रोयल चेलेंजर्स बैंगलूरू और लकनो सूपर जॉइंट्स के बीच दो एप्रिल को बैंगलूरू के एम चिन्नस्वामी स्टेडियम में खेला जाएगा दोनों टीमों में स्टार खिलाडी माजूद हैं जो कभी भी अपनी दम पर मैच का रुक पलट सकते हैं RCB को पिछले मैच में कॉलकाता नाइट वाइडर्स से हार का सामना करना पड़ा था वहीं लकनों ने पंजाब किंग्स के खिलाफ जीत दर्स की थी RCB और लकनों के बीच पिछले सीजन में राइवल्री भी देखने को मिली थी ऐसे में इस बार भी कड़े मुकाबले की उम्मीद है आईए आपको बताते हैं बैंगलूरू और लकनों के बीच होने वाले इस मैच में पिछ का मिजाज कैसा रहने वाला है बैंगलूरू के एमचिन्नस्वामी स्टेडियम के पिच बल्ले बाजों के लिए स्वर्ग मानी जाती है यहां बल्ले बाजों को काफी ज्यादा मदद मिलती है गेंद बल्ले पर अच्छी तरह से आती है मैदान छोटा होने के वज़े से चौकों और चकों की बारिश होती है इस पिनर्स के लिए स्पिच पर काफी मदद रहती है वे बल्ले बाजों को थोड़ा फसा सकते है बैंगलूरू के इस मैदान पर अब तक IPL के कुल 90 मैच हुए इसमें पहले बल्ले बाजी करने वाली टीम ने 37 तो दूसरी बार बल्ले बाजी करने वाली टीम ने 49 मैं जीते यहां टीमों को चीज करना ज्यादा पसंद आता है ऐसे में जो भी टीम टॉस जीतेगी वो पहले गेंद बाजी करने को देख सकती है पहली पारी का औसट स्कूर एमचिन्ना स्वामी स्टेडियम में 172 रन है बात करें संभावित प्लेंग 11 की या फिर वो प्लेंग 15 जो होती है जो स्क्वार्ड होता है उसके बारे में सबसे पहले RCB क्यों देखें तो फाफ डुपलेसिस कप्तानी करते नजर आएंगे ग्लेन मैक्सविल, विराट कोली, रजत पाटिदार, अनुज रावत, दिनेश कार्तिक, सुयश, प्रभू देशाई, विल जैक्स, महिपाल, लुमरूर, कर्ण शर्मा, मनूज भंडागे, म लोकी फर्ग्योसन, स्वनपिल सिंग और सौरफ चोहान का नाम इस स्क्वार्ड में शामिल हैं। एम सिधार्ट, एस्टर टर्नर, मैट हैंडरी और महमद अशर्द खान का नाम इस लकनों के स्क्वार्ड में शामिल हैं।